Hello everyone, welcome to Vidyashri Acedemy. I hope you are doing well. हम डिस्कस करने वाले हैं आज 15 अप्रैल का करंट अफेयर। करंट अफेयर की शुरुआत आज के थॉट से करते हैं, जो है जहाँ तक तुम देख सकते हो जाओ, जब आप वहाँ पहुँचोगे तो आप देखोगे कि आप आगे देख पाओगे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि कभी-कभी हम सोचते हैं कि रास्ता बहुत दूर है, लेकिन जब हम धीरे-धीरे चलते जाएंगे तो एक स्थान पे पहुंचने के बाद हमें कहाँ जाना है आगे की मंजिल दिख जाएगी। इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर। फर्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स की सर्वाधिक आपराधिक देशों की रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर है? ये बात की जा रही है अपराधों की, तो यहाँ याद रखना है आपको कि जो वेनेजुएला है जिसकी राजधानी है कराकस, वो फर्स्ट रैंक पर आया है। सेकंड रैंक, सेकंड रैंक है पापुआ न्यू गिनी और तीसरा है अफगानिस्तान। तो अब हम कैसे याद कर सकते हैं? तो वेनेजुएला, वेनेजुएला आपको याद हो जाएगा, कराकस एकदम कर्कश टाइप का है, तो क्या करता है, बहुत अधिक अपराध करता है। पपुआ, पपुआ से याद रख लीजिए पाप, पाप भी अपराध की श्रेणी में आता है। और जहाँ पर क्या होगी, कर्कशता होगी, पाप होंगे, तो क्या मचेगी वहाँ पर, अफरा तफरी मचेगी, मतलब अफगानिस्तान। तो I hope आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक याद हो चुके हैं। ये कौन सा रैंकिंग है? ये वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स की रिपोर्ट है कि सबसे अधिक अपराध करने वाले देशों में फर्स्ट सेकंड थर्ड कौन-कौन से हैं। तो यस, आपको याद हो चुके हैं। फर्स्ट है वेनेजुएला, सेकंड है पपुआ न्यू गिनी और थर्ड है अफगानिस्तान। अब क्वेश्चन आता है कि ये तो दूसरे देशों की बात हो गई, हमारे प्यारे भारत देश में क्या अपराध होते हैं? तो यस, डेफिनेटली होते हैं और साथ-साथ बहुत सारे अनेकों प्रकार के अपराध होते हैं। अब ये क्या नया चक्कर है, तो साथ साथ मतलब भारत का रैंक है 77, सात सात, ये भी आपको याद रखना है। अगर बात वेनेजुएला की की जाए तो ये यहाँ पर काफ़ी काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि जो विश्व का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है, जलप्रपात है, वो कहाँ कौन सा है? एंजल जलप्रपात है, और जो कहाँ पर स्थित है, वेनेजुएला में स्थित है। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे कि जो इसकी वेनेजुएला की करेंसी है वो क्या है, क्योंकि वेनेजुएला की करेंसी भी काफ़ी चर्चा में रही थी। I hope आपको फर्स्ट क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। सेकंड क्वेश्चन है, हिंद प्रशांत क्षेत्र में बालिकातन एक कंबाइंड एक्सरसाइज है, सैन्य अभ्यास है, तो ये कौन-कौन से देशों के बीच में हुआ है? तो ये हुआ है अमेरिका और फिलीपींस के मध्य। अब जब भी इंडो पैसिफिक रीजन में कुछ भी होता है, इसका मतलब क्या है कि ये चाइना को काउंटर करने के लिए किया जा रहा है। तो अमेरिका और फिलीपींस दोनों की चाइना से बिल्कुल भी नहीं बनती है, इसीलिए इन्होंने क्या किया है, बालिकातन संयुक्त सैन्य अभ्यास प्रारंभ किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, थोड़ा कॉन्सेप्चुअल है, इसको समझिएगा। हाल ही में ओपेक ओपेक देशों ने, ओपेक प्लस देशों ने तेल उत्पादन में क्या कर दी है, कटौती कर दी है। अब तेल उत्पादन में कटौती कर दी है, इसका मतलब क्या है कि पूरी दुनिया पर इसका प्रभाव पड़ने वाला है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि ओपेक की स्थापना कब की गई, तो ओपेक की स्थापना की गई 1960 में। ये जो ऑयल इंपोर्ट करने वाली, एक्सपोर्ट करने वाली कंट्रीज़ होती हैं वो क्या कहलाती हैं, वो ओपेक के अंतर्गत आती हैं। OPEC country of oil production, तो इसमें बताया गया है कि कौन-कौन सी, जैसे कि कतर है, यूएई है, कुवैत है, इराक, ईरान, सऊदी अरेबिया, ये सब क्या है, ऑयल एक्सपोर्ट करने वाली कंट्री हैं। तो आपको ओपेक के बारे में इतना पता होना चाहिए कि ओपेक क्या है, तो ओपेक का फुल फॉर्म क्या है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। ओपेक की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी 1960 में, 14 सितंबर, याद रखिएगा 14 सितंबर उन्नीस सौ साठ में ओपेक की स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है वियना, वियना ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर है। इसमें जो मेंबर्स कंट्री हैं वो 15 है। तो ये सब पॉइंट्स आपको ओपेक के बारे में पता होने चाहिए। इसमें ये ये भी याद रखिए कि कहाँ पर कितना अधिक प्रोडक्शन होता है ऑयल का। वैसे इतना तो नहीं आपको पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी इतनी जानकारी आपको होनी चाहिए। तो ओपेक, इसमें 13 देश हैं कि 15 देश हैं, क्योंकि इसमें बढ़ते घटते रहते हैं, तो इसको आप देख सकते हैं। और इसमें ओपेक प्लस, ओपेक तो ठीक है आप समझ गए होंगे, लेकिन ओपेक प्लस मतलब इसमें 10 देश और अधिक ऐड हुए हैं। तो ये याद रखना है आपको। ये पूछा गया है कि ओपेक की स्थापना कब की गई, तो ओपेक की स्थापना 1960 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि बच्चों के लिए ऑक्सफोर्ड की मलेरिया वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन सा बन गया है, तो ये बन गया है घाना, जो कि साउथ अफ्रीका का देश है। अब ये बच्चों को मलेरिया की वैक्सीन, क्योंकि मलेरिया जो है एक घातक बीमारी हो जाती है बच्चों में, तो उनको प्रॉपर वैक्सीनेशन करना बहुत अधिक ज़रूरी है। तो ये आपको याद रखना है कि मलेरिया की वैक्सीन को कहाँ पर मंजूरी दी गई है, तो वो कौन सा देश है, तो वो है अफ्रीका का देश घाना। ये आप देख सकते हैं, इसमें पूरा बताया गया है। आप यहाँ से पढ़ सकते हैं कि कहाँ पर कितने अधिक जो लोग हैं वो मलेरिया से बच्चे जो हैं उनकी मौतें हो जाती हैं। तो यहाँ से आप ये चीज़ नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वन वर्ल्ड टीबी समिट कहाँ पर हुई थी, तो one world TB summit Varanasi में हुई है। और टीबी टीबी हारेगा देश जीतेगा, ये भारत का प्रोग्राम है। 2025 तक भारत का ऐसा प्रयास है कि टीबी को ख़त्म कर देंगे, और 2030 तक डब्ल्यू एच ओ ने ऐसा प्रयास किया है कि टीबी को दुनिया से मुक्त कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैश्विक बौद्ध बैठक 2030 का आयोजन कहाँ किया गया है, तो ये हुआ है भारत में। और भारत में भी अगर हम बात करें कहाँ पर हुआ है, तो ये हुआ है नई दिल्ली में। ये याद रखिएगा, ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। अब वैश्विक बौद्ध बैठक, तो बात बौद्ध धर्म की आई है तो आपको कुछ फैक्ट पता होनी चाहिए कि गौतम बुद्ध, गौतम बुद्ध जी ने बौद्ध धर्म के बारे में आपको पता होना चाहिए कि जो बौद्ध धर्म के प्रवर्तक हैं वो गौतम बुद्ध माने जाते हैं। और अगर हम मध्य प्रदेश की दृष्टि से देखें तो जो सांची का स्तूप है वो कहाँ पर स्थित है? रायसेन में स्थित है। सांची को यूनेस्को हेरिटेज में कब शामिल किया गया? 1989 में किया गया। गौतम बुद्ध जी को किस वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो वो था बोध गया वृक्ष। ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया, याद रखिएगा। बौद्ध संगीति से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा कि पहली जो बौद्ध संगीति हुई थी वो हुई थी राजगिरी में, दूसरी हुई थी वैशाली में, तीसरी पाटलिपुत्र और चौथी कुंडलवन। इसे आप आर वी पी के से भी याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जूस मिशन बृहस्पति किसने प्रारंभ किया है? जूस मिशन जो है वो जुपिटर के लिए है या बृहस्पति के लिए है? तो ये किस किस स्पेस एजेंसी के द्वारा लॉन्च किया गया है? आपको ऑप्शन में मिलेगा इसरो, नासा, जीएसए या यूरोपियन स्पेस एजेंसी। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा बृहस्पति मीन्स जो जुपिटर है, जुपिटर के जो उपग्रह हैं, जो बर्फीले उपग्रह हैं, उसकी जानकारी के लिए ये मिशन लॉन्च किया जा रहा है जिसका नाम है जूस। अब यहाँ पर जूस तो जे से जूस याद रखिएगा और जे से जुपिटर याद रखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। क्योंकि बृहस्पति के लिए काफ़ी कम मिशन लॉन्च किए गए हैं, इसलिए ये क्वेश्चन आपको याद रखना है और एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जा सकता है। किस रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो एरियन फाइव के द्वारा किया गया है। बृहस्पति ग्रह के जो बर्फीले उपग्रह हैं उनकी जानकारी इसके द्वारा प्राप्त होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का सबसे हाईलाइटेड क्वेश्चन जो काफ़ी अधिक चर्चा में रहा है, एडीआर। एडीआर रिपोर्ट के अनुसार जो रिपोर्ट है इसके अकॉर्डिंग दुनिया के सॉरी भारत के सबसे धनी मुख्यमंत्री कौन है? तो ये हैं आंध्र प्रदेश के सीएम जगन मोहन रेड्डी। अब जिनके नाम में ही जगन है, मोहन है, वो तो क्या होंगे, अमीर ही होंगे। कितनी संपत्ति है आपके मन में ये क्वेश्चन उठना लाजमी है, तो याद रखिएगा इनके पास है 510 करोड़ रुपए, इतना सारा इनके पास पैसा है। और सेकंड नंबर पे है प्रेमा खांडू जो कि अरुणाचल प्रदेश के सीएम है, इनके पास है 163 करोड़ रुपए। तो ये दोनों फैक्ट आपको याद रखना है। अब ये तो बात हो गई अमीर मुख्यमंत्री की, तो अब गरीब मुख्यमंत्री भी पता होनी चाहिए। मुझे पता है आपको बिलीव नहीं होगा, लेकिन फिर भी इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो सबसे गरीब मुख्यमंत्री हैं वो हैं दीदी जी, मतलब ममता बनर्जी जी, जिनके पास केवल 15 लाख रुपए की संपत्ति है। क्या आप इस बात पर विश्वास कर सकते हैं? लेकिन यहाँ भी खेला हो गया। तो याद रखना है आपको सबसे अमीर मुख्यमंत्री कौन है? जगन मोहन रेड्डी, जिनको जिनके पास 510 रुपये 510 करोड़ रुपए की संपत्ति है। प्रेमा खांडू अरुणाचल प्रदेश के सीएम है, जिनके पास एक करोड़ रुपए की संपत्ति है। अब हम बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा लिटरेट सीएम, सबसे ज़्यादा साक्षर सीएम कौन है? तो वो है हेमंत विश्वा शर्मा, जो कि जिनके पास असम असम को हम हमेशा औसम से याद करते हैं, इन्होंने पीएचडी की है, ये बहुत अधिक पढ़े लिखे हैं। तो याद रखिएगा कहाँ के मुख्यमंत्री सबसे अधिक पढ़े लिखे या साक्षर हैं, तो वो हैं असम के मुख्यमंत्री जिनका नाम है हेमंत विश्वा शर्मा।
और जो आपराधिक मामलों में सर्वाधिक सीएम हैं, तो डोंट वरी, यहाँ योगी जी का नाम नहीं आया है, यहाँ आए हैं चंद्रशेखर राव, तेलंगाना के मुख्यमंत्री। तो ये चारों फैक्ट आपको याद होने चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी चर्चा में है, तो हो सकता है कि आपको ये क्वेश्चन पूछा जाए। अब ये एडीआर रिपोर्ट होती क्या है, तो एडीआर का फुल फॉर्म क्या होता है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि ड्रोन सब्सिडी प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय ड्रोन कंपनी कौन सी है? तो ये है गरुड़ एरोस्पेस। गरुड़ एरोस्पेस जो है वो कृषि ड्रोन सब्सिडी प्राप्त करने वाली कंपनी बन गई है। ये आप देख सकते हैं कि ग्लोबल बौद्धिज्म समिट जो है इसका आयोजन इक्कीस से बीस इक्कीस अप्रैल को नई दिल्ली में किया जा रहा है। ये आप देख सकते हैं, ये मुख्यमंत्रियों के बारे में बताया गया है कौन-कौन से किस किस रैंक पर हैं। न्यूज़पेपर में भी ये आया था कि उनतीस वर्तमान मुख्यमंत्री करोड़पति, जगन मोहन सबसे अमीर और ममता जी हैं सबसे गरीब। तो इसको रिपोर्ट को भी आप देख सकते हैं। गरुड़ एरोस्पेस, एरोस्पेस को जी डी जी सी ए से मिला पहला टाइप सर्टिफिकेट और R R P T O approval. Next question है कि अखिल भारतीय प्रबंधन संघ ने business leader of the decade का पुरस्कार किसे दिया है? तो वो मिला है कुमार मंगलम बिरला जी को। याद रखिएगा ये बन चुके हैं business leader of the decade पुरस्कार से सम्मानित होने वाले बिजनेसमैन। बसंत उत्सव का संबंध, तो बसंत उत्सव अभी देश भर में मनाया जा रहा है। जब भी फसल का, फसल के अच्छे उत्पादन के लिए, फसल के खुशियां मनाने के लिए बसंत उत्सव का आयोजन देश में किया जाता है। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है कि एआई इंडेक्स अभी जो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा लॉन्च किया गया है उसमें भारत का स्थान कौन सा है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताने वाले हैं। ये आप देख सकते हैं कुमार, कुमार मंगलम बिरला जी को ये अवार्ड मिल चुका है। रिवाइज कर लेते हैं कल का करंट अफेयर। कल हमने पढ़ा था कि चौदह अप्रैल को कौन किसकी जयंती होती है, तो वो होती है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की जयंती। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पर मैंने एक सेपरेट लेक्चर बनाया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप उसे ध्यान से देख लीजिएगा। फ्रीडम हाउस ने फ्रीडम हाउस ने फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2022 के अनुसार मुक्त श्रेणी में शामिल हैं, तो वो हैं तिब्बत, दक्षिणी सूडान और सीरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पशु स्वास्थ्य सुधार ए हेल्प कार्यक्रम को कहाँ लॉन्च किया गया है? तो उत्तराखंड में लॉन्च किया गया है। भारत की पहली semi high speed regional rail service का संचालन कहाँ किया जा रहा है? तो दिल्ली एनसीआर में इसका आयोजन किया जा रहा है। एआई इंडेक्स ये आपको आंसर में बताना है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कुनफुर पीर सुरंग का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो आंसर है Jammu Kashmir. Green deposit framework किसके द्वारा जारी किया गया है? आंसर है आरबीआई। तो ये आज का और कल का करंट अफेयर था। आपने यदि पहली बार चैनल विजिट किया है तो आपको चैनल सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों तक शेयर करना है। Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।